Telangana के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव द्वारा Telangana राज्य में शराब की बिक्री के लिए शराब की दुकानों को शर्तों के साथ खोलने की अनुमति देने के बाद शहर में बुधवार को ही शराब की दुकानें पर लंबी लाइनें लग गई थी।
Telangana के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव द्वारा राज्य में शराब की दुकानों को नियम और शर्तों के साथ खोलने की अनुमति देने के पश्चात शहर में शराब की दुकानें खुल गई है एवं शराब की दुकानें खुलने का आज दूसरा दिन है और दूसरे दिन भी आज इन तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं कि शराब की दुकानों पर लोग शराब लेने के लिए लाइन में खड़े हुए नजर आ रहे हैं।
आज शराब की दुकानें खुलने का दूसरा दिन था। ऐसे में आज भी Hyderabad शहर में शराब की दुकानें पर लोग लाइनों में खड़े रहकर इंतजार करते दिखाई दिए।
कैमरे की इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि शराब की दुकानों पर लोग शराब खरीदते हुए नजर आ रहे हैं और इन लाइनों में लगे हुए भी लोगों को भी आप साफ तौर पर देखिए कि कुछ गरीब तबके भी के भी लोग हैं जो शराब लेने के लिए इंतजार करते हुए नजर आ रहे हैं।
आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह लोग शराब की दुकान के सामने सोशल डिस्टेंसिंग के लिए बनाए गए गोलों में खड़े रहकर अपनी बारी आने का इंतजार कर रहे हैं। एक तरफ देश कोरोना महामारी से लड़ाई लड़ रहा है और यहाँ पर लोग शराब के लिए लाइन में लगे हुए हैं। ऐसा लगता है जैसे इन लोगों को जान से ज्यादा जाम का प्याला प्यारा हो। इन शराब की दुकानों पर लाइन में खड़े लोगों में कुछ वे लोग भी हैं जिन्हें lock down में सरकार एवं समाज सेवी संस्थाओं, भामाशाहों द्वारा खाना वितरण किया गया था, लेकिन आज वहीं कुछ लोग शराब की दुकानों के सामने लाइन में खड़े रहकर शराब लेने के लिए भी इंतजार करते दिखाई दे रहे हैं। आखिर प्रश्न उठता है कि जो लोग lock down में खाना वितरण के वक्त खाना लेने के लिए लाइन में खड़े थे, वे लोग भी आज शराब की दुकान पर लाइन में क्यों खड़े हैं। V24 NEWS channel की सभी खबरों को पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी पर क्लिक करके सभी खबरों की अपडेट आपके मोबाइल पर प्राप्त करते रहे।